अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही सिंपल और मज़ेदार से खट्टे meethay dahi baron की recipe लेकर आई हूँ। अपनी recipe बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल में वन कप बेसन, one tablespoon chilli flakes, half tablespoon red chilli powder, थोड़ा सा क्रश करा हुआ ज़ीरा, वन फोर्थ टी स्पून खाने का सोडा, वन टेबल स्पून के करीब नमक डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून जर्दे का रंग डालेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको बैटर बना लेंगे। हमारा बैटर बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए। अब हमारा बेसन का बैटर बिल्कुल तैयार है। फुल्कियाँ फ्राई करने के लिए ऑयल हमारा बिल्कुल नॉर्मल ही गर्म होना चाहिए। ऑयल में अब फुल्कियों को हम फ्राई कर लेंगे। अब फुल्कियों को हम चार से छः मिनट तक के लिए फ्राई कर लेंगे। अब फ्राई फुल्कियों को हम पानी में सोक होने के लिए रख देंगे दो से तीन मिनट तक के लिए। अब 250 ग्राम दही एक बाउल में अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। अब इसमें हाफ़ कप के करीब चीनी शामिल करेंगे। चीनी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक कप के करीब तकरीबन दूध शामिल करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम टू टेबल स्पून के करीब कॉर्न स्टार्च या कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे। कॉर्न स्टार्च या कॉर्नफ्लोर डालने से ही होता ही है, एक तो दही हमारा गाढ़ा हो जाता है और ये बिल्कुल बाज़ार वाला ही टेस्ट देता है। अब दही को हम एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने तक के लिए रख देंगे। अब दही में सारी हमारी जो सोक करी हुई फुल्कियाँ थी, अब वो इसमें हम शामिल करेंगे। अब इसके ऊपर थोड़ी सी imli ki meethi chutney डालेंगे। मीठी चटनी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। अब इस पर हम थोड़ी सी खट्टी imli ki chutney डालेंगे, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप इसकी भी वीडियो वहाँ से देख सकते हैं। अब इस पर हम थोड़ा सा chaat masala डालेंगे। चाट मसाले की भी वीडियो मेरे चैनल पे है मौजूद, आप वहाँ से देख सकते हैं। हमारे मज़ेदार से खट्टे meethay dahi baray तैयार हैं। मेरी वीडियोस आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।